Hello everyone and welcome to LEARNEVERYTHING. अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो Subscribe करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, क्योंकि आने वाली वीडियोस में मैं आपको पूरा एनसीईआरटी सिलेबस कराने वाली हूँ।
तो आज के इस वीडियो में हम class 6 की book A pact with the Sun का first chapter A tale of two birds को पढ़ेंगे। तो चलिए बिना वक्त गवाए हम इस चैप्टर को पढ़ते हैं। एक समय की बात है, एक जंगल में एक चिड़िया अपने दो नवजात बच्चों के साथ रहती थी। उसका घोंसला एक लंबे और छायादार पेड़ के ऊपर में था और वहीं वो अपने दोनों नवजात बच्चों की दिन रात देखभाल करती थी। एक दिन एक बहुत बड़ा तूफान आया। बिजली चमक रही थी, बादल गरज रहे थे और बहुत जोर की बारिश हो रही थी और साथ में बहुत तेज हवाएं चल रही थी, जिस कारण बहुत से पेड़ टूट गए। और इसी तेज हवा के कारण जो लंबा सा पेड़ था जिस पर चिड़िया का घोंसला था, वो भी उस तूफान में टूट कर नीचे गिर गया। एक बड़ी सी भारी शाखा इनके घोंसले से जा टकराई, जिसकी वजह से जो मादा चिड़िया थी वो मर गई। सौभाग्य से दोनों बच्चे बच तो गए, लेकिन तेज हवाओं ने चिड़िया के बच्चों को जंगल की दूसरी तरफ उड़ा दिया, जिसकी वजह से दोनों चिड़िया के बच्चे एक दूसरे से बिछड़ गए। उनमें से एक गुफा के पास नीचे आया, जहां लुटेरों का एक गिरोह रहता था, और दूसरा ऋषि के आश्रम के बाहर थोड़ी दूरी में जा गिरा। इसी तरह दिन बीतते गए और जो नवजात पक्षी थे अब वो बड़े हो गए। एक दिन देश का राजा शिकार करने के लिए जंगल में आया। उसने हिरण को देखा और उसका पीछा करने लग गया। हिरण का पीछा करते करते राजा जंगल के एक बहुत गहरे भाग में जा पहुंचा और अपना रास्ता भटक गया। रास्ता ढूंढते ढूंढते राजा बहुत थक चुका था, इसलिए वो अपने घोड़े से नीचे उतर गया और एक पेड़ के नीचे बैठ गया, जो कि एक गुफा के पास में ही था। उसी पेड़ पर बैठा पक्षी अचानक से राजा को देखते ही डाकुओं से कहने लगा कि जल्दी करो, जल्दी करो, इसके सारे गहने और इसके घोड़े को छीन लो, वरना ये भाग जाएगा। अब जैसे ही राजा ये बात सुनता है वो बहुत चौंक जाता है और वहाँ से भाग जाता है। भागते भागते राजा को एक आश्रम दिखाई देता है। ये ऋषि का आश्रम था। राजा ने अपने घोड़े को एक पेड़ से बांध दिया और वहीं पर पेड़ की छाया के नीचे बैठ गया। वहाँ पर राजा को देखते ही एक दूसरा पक्षी राजा का स्वागत करता है और उन्हें आराम करने के लिए कहता है। वो पक्षी राजा को बताता है कि ऋषि अभी बाहर गए हुए हैं और कुछ देर में वो वापस आ जाएंगे। राजा ये देखकर बहुत हैरान हो जाता है कि अभी इसके जैसा दिखने वाला पक्षी और इस पक्षी की बोली में कितना अंतर है। इसके बाद राजा अपने साथ हुई घटना के बारे में उस पक्षी को विस्तार से बताता है। घटना को सुनते ही पक्षी बताता है कि वह मेरा भाई है जो डाकुओं की संगत में रहता है और उनके जैसा ही बन गया है। मैं उसे समझाता तो हूँ लेकिन वो मेरी बात सुनता ही नहीं है। इसके बाद ऋषि का आगमन होता है। ऋषि राजा का फल फूल से स्वागत करते हैं और उसके बाद राजा ऋषि को दोनों पक्षियों की कहानी सुनाता है। ये सुनकर ऋषि उपदेश देते हैं कि आदमी के चरित्र की पहचान उसके दोस्तों से होती है। बुरी संगत का असर बुरा होता है और अच्छी संगत में रहकर आदमी अच्छा हो जाता है। तो इसी के साथ ये चैप्टर समाप्त होता है।